नमस्कार, मैं रजत, आप देख रहे हैं जनता फोरम। एक शख्स हमारे बगल में खड़े हैं जिनका नाम है अनिल चौबे। इनकी पोशाक देख के मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं ये किस पार्टी के समर्थक हैं। दादा के पैरों में चोट भी है। दादा एक दौर था जब लाठियां चली थी तो दादा के पैर काफ़ी चोटिल हो गए, मगर मैं ये बताते हुए मुझे खुशी हो रही है कि इन्हीं पैरों के सहारे ये प्रतिदिन 30 किलोमीटर चलते हैं और समाजवादी पार्टी का प्रचार करते हैं। आइए जानते हैं इनकी यात्रा कैसी रही। अनिल चौबे जी, बहुत बहुत स्वागत है जनता फोरम में। अपनी यात्रा के बारे में बताइए, कब से प्रचार कर रहे हैं अखिलेश यादव का?
जी, मैं सन 2001 में मुझको रामशरण दास जी ने साइकिल दी थी कानपुर में। उसके पहले मैं युवजन सभा के लेटर पैदल बांटा करता था कानपुर में। तो उन्होंने उनको पता चला तो उन्होंने हमको एक साइकिल दी, बोले तुम इससे प्रचार करो और आयल टाइमर कार करता हो तुम तुम प्रचार करोगे तो एक दिन अखिलेश यादव मुख्यमंत्री ज़रूर बनेंगे। संघर्ष किया, संघर्ष होता रहा, फिर अखिलेश भैया मुख्यमंत्री बने, अखिलेश भैया मुख्यमंत्री बने, उन्होंने विकास के कार्य ऐसे किए कि जो है उसकी कोई सानी नहीं है उस प्रदेश के अंदर और इंडिया के अंदर। इतना बड़ा विकास 22 महीने में जब नेशनल या एक्सप्रेस वे बनवा सकते हैं जो शख्स, वो क्या नहीं कर सकते हैं। हमारी निगाह में तो अखिलेश यादव जी जो हैं वो विकास पुरुष का उनको उपाधि मिलनी, मिल, मैंने तो दे दी है, बाकी ये जो ऊपर बैठे हुए हैं ये जब हटेंगे तो हम लोग फिर विकास पुरुष उनको विकास तो विकास, उनका सपना विकास है, उनकी सोच विकास है। सत्ता में रहेंगे विकास करेंगे, सड़क पर रहेंगे संघर्ष करेंगे, ये हम समाजवादियों का एक वसूल है। अब हमारे ये चुनाव ख़त्म हो जाए, इसके बाद हम लोग सड़कों पर उतरने जा रहे हैं। हमको आह्वान हो चुका है हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का, माननीय अखिलेश यादव जी का हमारे को आदेश है सब समस्त समाजवादियों को कि अब घर में नहीं बैठना है, अब सड़कों पर रहना है। और सड़कों पर रह करके ये जो आताताई सरकार, कमीशन खोर सरकार, भ्रष्ट सरकार, इनका ताबूत में ये आखिरी कील साबित होगा बांगरमऊ का चुनाव। बांगरमऊ का चुनाव समाजवादी पार्टी अच्छे वोटों से, बहुत ही अच्छे वोटों से जीत रही है। यहाँ पे हर कार्यकर्ता जी जान से लगा हुआ है, उसका एक ही लक्ष्य है कि किसी तरह से ये सीट निकालनी है। सीट निकलेगी, सरकार नहीं है तो हम झूठी बात भी नहीं करेंगे कि हम ये वादा कि विकास कर लेंगे, डेढ़ साल में वो कर देंगे, मगर हाँ, ये भाजपा के ताबूत में आखिरी कील साबित होगा। और उसके बाद जब हमारी सरकार बनेगी तो मुझको यहाँ पर एक समस्या हो रही है, वो समस्या दूर कराने की कोशिश करूँगा। यहाँ की सड़क चौड़ी होनी चाहिए, छोटी सड़क है, उसी पे दो दो ट्रक चलते हैं, उसी पे हमारे ऐसे साइकिल चालक चलते हैं, तो जान खतरे में रहती है साइकिल चालकों की। मैं अपने लिए नहीं कह रहा हूँ, ग्रामीण लोग भी जो है आज भी साइकिल से चलते हैं तो वो सुरक्षित नहीं है, उनको नीचे खड़ंजे पे गाड़ियाँ उतारनी पड़ती हैं। इसलिए सबसे पहला लक्ष्य ये होगा कि बांगरमऊ में ले करके उन्नाव से और पूरे बांगरमऊ एक्सप्रेस वे तक ये सड़क चौड़ी होगी और होना चाहिए।
अनिल चौबे चौबे दादा के नाम से मशहूर हैं, कानपुर से आते हैं अनिल चौबे। अनिल चौबे जी, आपने जो मुझे ऑफ कैमरा बताया कि पैरों में चोट है, यहाँ पे पट्टा बंधा है और 30 किलोमीटर की यात्रा, 30 से 40 किलोमीटर की यात्रा आप डेली तय करते हैं, इसके बारे में बताएँ, ये चोट कैसे लगी आपको?
तीस से चालीस पचास डेली बारह मास। ये लखनऊ में भैया जी ने काकोरी में एक आह्वान किया था काकोरी से साइकिल यात्राओं का, उसमें दसियों हज़ार साइकिलें आई थी। मायावती ने पूरे लखनऊ को चारों तरफ से सील करा दिया था। हम लोगों को लोहिया पार्क पहुंचना था, बैरिकेटिंगें लगी हुई थी। हम लोग एक बैरिकेटिंग क्रॉस करते थे, लोहे की बैरिकेटिंग लगी थी, साइकिल उस पट्टी में फेंकी, फिर कूदे, फिर तो वहाँ पे एक कोई चौराहा था, वहाँ पे उन्होंने निकलने दिया। तो हमने जब बैरिकेटिंग पे चढ़ने लगे तो हमारे पैरों में लाठी चली और उसके बाद हम काफ़ी घायल हो गए। मगर इसकी हमने कहीं कोई कंप्लेंट नहीं करी। मगर आज यूँ कर रहे हैं कि जिन्होंने हमारे संग ये किया उनको हमारे भैया ने फर्श से अर्श पे पहुँचाया। नहीं तो अगर भैया समझौता ना किए होते तो उसको दस लोकसभा की सीटें ना मिलती। तो जब उस इतने फ्रॉड और इतने चालबाज लोगों के बीच में तो अब इनकी पोलें भी खोलना चाहिए, तो हम उनकी पोलें खोलेंगे और हमको किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं है। हमारे अखिलेश यादव के लिए हम अपनी जान भी दे सकते हैं और जान देने के लिए तैयार घूम रहे हैं। अकेले घूमता हूँ पूरे प्रदेश में, मैं अकेले घूमता हूँ साइकिल से। और बस यह है कि हनुमान जी महाराज हमारी रक्षा करते हैं, हमारे भैया भी हनुमान जी के बहुत गजब के भक्त हैं।
चौबे जी, क्या उम्र है आपकी?
जी मेरी चौहत्तर साल की उम्र है, सेवन फोर।
चौहत्तर साल की उम्र, तीस चालीस किलोमीटर डेली साइकिल चलाना।
डेली साइकिल चलाना, इसमें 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 कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं। और ज़्यादा गर्मी बरसात, अभी आपने मेरी कटिंग अखबार की पढ़ी होगी, ये दैनिक जागरण में छापा था हमने। हम हमको आपकी मीडिया, आपके प्रेस रिपोर्टर, आपके छायाकार, ये सब हमको बड़ा सपोर्ट करते हैं, क्योंकि जानते हैं कि ये गरीब आदमी है, हम घर के रईस नहीं हैं। और अब इसके आगे वो बहुत भावुकता वाली बात आ जाएगी, तो इसलिए ऐसा है कि अब हम, हमारा एक सिपाही, ये देखिए, एक
उनसे उनसे भी हम बात करेंगे, उनसे भी बात करेंगे।
ये सिपाही हैं, ये दीवाने हैं, दीवाने। वो जनेश्वर मिश्रा जी कहते थे कि अगर समाजवादी पार्टी की राजनीति करनी है तो ऐसे बन जाओ जैसे परवाना समा के पास जलने के लिए चला जाता है। तो सवा समा तो जल चुकी है, अखिलेश रूपी समा तो जल चुकी है, तो ये परवाने भी बिल्कुल जी मरने के लिए तैयार हैं, क्योंकि समा के पास जब परवाना जाता है तो परवाना ही ख़त्म होता है, समा तो जलती रहती है।
हमारे साथ और भी साथी, दादा कहाँ जा रहे हैं आप? इधर आइए। हाँ, आपसे भी बात करेंगे पहले। चलिए भैया से बात कर लें। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रोहन सिंह शाक्य है, जिला मैनपुरी रहते हैं, नेताजी के क्षेत्र क्षेत्र से हैं। और भैया जी मतलब भैया जी का हम प्रचार करते हैं, प्रदेश में जाया करते हैं, मतलब पूरे प्रदेश में बुंदेलखंड में जाया करते हैं, झांसी तक जाया करते हैं। इस तरीके से हम प्रचार करते हैं भैया जी का।
बिजली पानी देने सकी वो सरकार निकम्मी है, जो सरकार निकम्मी है वो सरकार बदलनी है। सरकारों का देखो खेल, खा गई चीनी पी गई तेल, cycle Samajwadi party Mulayam Singh Yadav cycle. जन जन का नारा है, साइकिल चिन्ह हमारा है। झंडा बिल्ला काऊ को, वोट मुलायम दाऊ को, और किसी को देके वोट खा जाओगे भारी चोट। जीतेगा भी जीतेगा, साइकिल वाला जीतेगा। बटन तुम्हारी कहाँ दबेगी? साइकिल वाले खाने में। बड़ा चम्मो भाई है, अखिलेश हमारा भाई है। विकास चाहे डिम्पल भाभी, विकास भैया अखिलेश भैया, समाजवादी पार्टी जिंदाबाद, नेताजी मुलायम सिंह जिंदाबाद, तेज प्रताप भैया जिंदाबाद, नरेश उत्तम प्रदेश अध्यक्ष जी जिंदाबाद, सुरेश भैया जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद।
जी बिल्कुल, कुछ कहना
हाँ कुछ कहना चाहते हैं। ये जो लखनऊ में बैठे हुए हैं, गूँगे बहरे अंधे धृतराष्ट्र बने हुए, उनके लिए कुछ कहना चाहता हूँ। ये जो साहिब मसलक हैं, ये जो साहिब मसलक हैं, ये कल ना होंगे। किराएदार हैं, मकान मालिक थोड़ी हैं। हिंदू मुस्लिम सिखाई सिख ईसाई सबका खून मिला इस वतन की मिट्टी में। उत्तर प्रदेश और हिंदुस्तान किसी के बाप का थोड़ी है। और जिनके जिलों में चिराग जलते हैं वही सड़कों पे निकलते हैं। आज युवा भटक रहा है, युवा के ऊपर कोई हाथ धरने वाला नहीं। युवाओं को लालीपॉप दे दिया जाता है पिछले 20 साल से कि अब की सरकार दिल्ली में बनेगी, युवाओं के लिए ये करेंगे वो करेंगे, फिर वही बुढ़े पुराने आके बैठ जाते हैं। युवा को कोई नेतृत्व ही नहीं मिल रहा है। ये तो हमारे नेताजी की बड़ी महान कृपा है कि जिन्होंने युवाओं को, हमारे अखिलेश भैया को, युवा को नेतृत्व सौंपा, तो उन्होंने वैसा रिजल्ट भी दिया है। अगर नेताजी ने अखिलेश भैया को दिया है पार्टी, पार्टी की कमान दी है, तो उन्होंने वैसा एक आठ रुपये वाला पर्चा एक रुपये में चुंगी समाप्त करा दी। अखिलेश यादव के पास इतने सरल हैं हमारे नेता कि दूर से खड़े हुए आदमी गरीब को पहले बुलाते, इधर आओ, तुम कैसे आए हो यहाँ, तुम्हारा काम क्या है भैया।
चौबे जी एक चीज़ पूछना चाहूँगा, नेताजी से मुलाकात हो जाती है आपकी आसानी से, अखिलेश जी से?
आराम से अखिलेश जी से और नेताजी से, मगर ऐसा है ना कि जैसे बांके बिहारी सरकार हैं, उनके आगे एक पर्दा घूमता रहता है, डायरेक्ट दर्शन नहीं होते हैं। ऐसे बांके बिहारी कभी पर्दा दो मिनट के लिए रुक जाता है तो झलक मिल जाती है, तो वही झलक ही हम लोगों के लिए काफ़ी है, वही झलक ही हम लोगों के लिए काफ़ी है। और उनका हमारे ऊपर बहुत बड़ा हाथ है। उनका अपने कार्यकर्ताओं को वो दिल में रखते हैं। दूसरे नेताओं को हमने देखा और पार्टियों के, भगा इसको, ये कहाँ से आया, भगा इसको। हमारा नेता बुला बुला के कहता फ़ोटो खिंचवा हमारे संग, कंधे पे हाथ धरता है, चाहे गरीब हो चाहे अमीर, उनके यहाँ सब एक समान है। इसलिए अखिलेश यादव के ऊपर युवा फिदा है। और युवाओं के लिए अगर इस देश में कोई कुछ कर सकता है तो हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ही कर सकते हैं, बशर्ते युवा भटके नहीं। अब युवा को एक लाइन मिलने जा रही है तो जब लाइन मिल जाए तो भटकना नहीं चाहिए।
ये हमारे साथ चौबे दादा थे जो कानपुर के हैं और जो 30-40 किलोमीटर साइकिल चला के अखिलेश यादव का प्रचार करते हैं। देख रहे हैं इनकी उम्र चौहत्तर साल है, मगर जब मन युवा होता है तो तन की कोई परवाह नहीं होती। तो ऐसे युवा अखिलेश यादव के साथ जुड़े हैं। अब देखना है कि 22 में और उपचुनाव का परिणाम क्या आता है, किसकी सरकार बनती है 22 की, क्योंकि ये जो उपचुनाव है यही आगाज़ करेगा कि 2022 में सरकार किसकी बनेगी। चैनल से जुड़े रहिए, हर अपडेट आप तक पहुंचती रहेगी। शुक्रिया।